दोस्तों, आप सब कैसे हो? आज क्लास ट्वेल्थ की political science का बच्चों बुक नंबर टू का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है बच्चों नियोजित विकास की राजनीति। इसके पार्ट नंबर फोर को डिस्कस करेंगे बच्चों। Part number one, part number two, part number three का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे। जो भी है स्टूडेंट पार्ट नंबर वन से लेकर पार्ट नंबर थ्री तक नहीं देखे, पहले उसे देखे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों पार्ट नंबर फोर का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी से। इवन बच्चों केरल का विकास, जिसको बोलते हैं बच्चों केरल मॉडल भी बोलते हैं, दोनों में से कोई भी आ सकता है। या तो केरल का विकास क्वेश्चन में पूछा जा सकता है या केरल मॉडल क्या है इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। ये शॉर्ट के लिए भी इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसको इंपॉर्टेंट मार्कर है, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर है केरल में विकास के लिए जो रास्ता अपनाया था उसी को केरल मॉडल कहा जाता है। केरल में विकास के लिए जो भी रास्ता जो अपनाया था बच्चों उसी को केरल मॉडल अपनाया था। बोलना चाह रहा केरल में विकास के लिए जो भी रास्ता अपनाया था बच्चों उसी को बोला गया केरल मॉडल। इसमें शिक्षा आपको ध्यान रखना, स्वास्थ्य, भूमि सुधार और गरीबी उन्मूलन पे जोर दिया गया था। आपको ध्यान रखना केरल में अगर पूछा जाए केरल मॉडल में किस पे जोर दिया, तो आपको ध्यान रखना बच्चों शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, भूमि सुधार पे और गरीब उन्मूलन पे क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा इस पे जोर दिया। बच्चों केरल में प्रति व्यक्ति आय और औद्योगिक आधार भी कम है, इसके बावजूद भी बच्चों केरल में साक्षरता सत सत का मतलब हंड्रेड प्रतिशत है। केरल में बच्चों प्रति व्यक्ति आय और औद्योगिक आधार भी कम है, इसके बावजूद भी केरल में बच्चों सत का मतलब हंड्रेड परसेंट वहाँ पे क्या है, साक्षरता है। तो भारत में साक्षरता दर बच्चों केरल का क्या है, हंड्रेड परसेंट है। नेक्स्ट पॉइंट, वहाँ शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर और जन्म दर भी कम है। शिशु मृत्यु दर का मतलब होता है जो भी बच्चा बच्चों जो जन्म लेता है, जन्म के बाद साल के अंदर में जो बच्चे बच्चों हजार बच्चों में से जो मर जाते हैं उसी को बोलते हैं शिशु मृत्यु दर। मातृ मृत्यु दर का मतलब होता है कि हजार बच्चे बस जन्म लेते हैं, एक साल के अंदर में उनकी माता की जो देहांत हो जाती है उसकी संख्या को बोलते हैं मातृ मृत्यु दर। और होता बच्चों वहाँ के जन्म दर भी क्या है, कम है। तो ध्यान रखा शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर बता दी बच्चों, जो भी बच्चे साल भर के अंदर में हजार बच्चों में से जितने बच्चे मर जाते हैं उसको बोलते हैं शिशु मृत्यु दर। मातृ मृत्यु दर मतलब हजार माताओं में से बच्चों जो भी बच्चे साल भर के अंदर में जो भी माता जब बच्चे को जो जन्म देती है उसमें मरने वाले जो माताओं की जो संख्या को बोलते हैं मातृ मृत्यु दर। और जन्म दर भी वहाँ पे क्या है, कम है। वहाँ चिकित्सा सुविधा बहुत ज़्यादा अच्छा है, चिकित्सा सुविधा बहुत ज़्यादा अच्छे होने के कारण से वहाँ पे शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु दर वहाँ पे क्या है, कम है। तो इतने सारे पॉइंट आपको बच्चों केरल मॉडल में आपको क्या करना है, याद रखना है। केरल मॉडल को बच्चों एक बार समराइज कर देते हैं। केरल में विकास के लिए जो भी रास्ता जो अपनाया था उसी को केरल मॉडल कहा गया। केरल मॉडल में बच्चों जो जोर दिया गया था शिक्षा पे जोर दिया था, स्वास्थ्य पे, भूमि सुधार उन्मूलन पे जोर दिया। अगर पूछा जाए केरल मॉडल में किस पे जोर दिया तो शिक्षा, स्वास्थ्य, भूमि सुधार और गरीबी उन्मूलन पे जोर दिया। केरल में प्रति व्यक्ति आय और औद्योगिक आधार कम है, इसके बावजूद भी बच्चों वहाँ पे हंड्रेड परसेंट का साक्षरता दर है। वहाँ वहाँ शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर तथा जन्म दर कम है, वहाँ के चिकित्सा सुविधा क्या बहुत ज़्यादा अच्छा है। इतने सारे पॉइंट आप क्या कर सकते हैं, केरल मॉडल में लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में गिवन है कृषि बनाम उद्योग का मतलब इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर वर्सेस क्या पढ़ना बच्चों, इंडस्ट्री का पढ़ना है। कृषि बनाम उद्योग के बारे में पढ़ना है तो ध्यान से समझना है, कृषि और उद्योग के बीच में ज़्यादा संसाधन लगाना चाहिए। लोगों का कहना था बच्चों कृषि और उद्योग के बीच किसमें ज़्यादा संसाधन लगाना चाहिए, इसके लिए जेसी कुमारप्पा ने एक खाका मतलब एक दस्तावेज प्रस्तुत किया जिसमें ज़्यादा ग्रामीण उद्योग पर लगाना चाहिए, ऐसा उन्होंने लिखे थे। तो ध्यान से समझना बच्चों, उन्होंने जेसी कुमारप्पा ने खाका प्रस्तुत किया मतलब एक दस्तावेज प्रस्तुत किया जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो संसाधन जो उपयोग होना चाहिए बच्चों ग्रामीण उद्योग पे लगाना चाहिए। किनका का नाम था बच्चों, जेसी कुमार अप्पा का। ध्यान से इस लाइन को आपको समझना है, कृषि और उद्योग के बीच किसमें ज़्यादा संसाधन लगाना चाहिए मतलब किसमें ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए, इसके लिए बच्चों जेसी कुमारप्पा ने खाका मतलब एक दस्तावेज प्रस्तुत किया जिसमें ज़्यादा जोर जो दिए थे बच्चों ग्रामीण उद्योग पे लगाना चाहिए। इनका कहना था कि जो ज़्यादा जो संसाधन मतलब ज़्यादा जो पैसा लगाना चाहिए वो ग्रामीण उद्योग पे लगाना चाहिए। ग्रामीण उद्योग का मतलब होगा बच्चों यहाँ पे कृषि पे लगाना चाहिए। किनका कहना था बच्चों, जेसी कुमारप्पा का ऐसा कहना था। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, वहीं आपको ध्यान रखना, चौधरी चरण सिंह ने कहा कि नियोजित शहरी और औद्योगिक तबल सफल हो रहे और इसकी कीमत जो है किसानों तथा ग्रामीण जनता को चुकानी पड़ी। बोलना चाह रहा वहीं चौधरी चरण सिंह ने कहा कि नियोजित से शहरी, ध्यान रखना बच्चों, शहरी और औद्योगिक जो लोग हैं वह सफल हो रहे हैं, लेकिन इसका जो कीमत है बच्चों किसान और ग्रामीण जनता को चुकाना पड़ा। इनका कहना था, चौधरी चरण सिंह जी का कहना था कि नियोजित से बच्चों, जो नियोजित का मतलब जो प्लान जो हो रहा वह शहरी तथा औद्योगिक तबके के लोग को सफल हो रहा है, जबकि इसका जो कीमत बच्चों किसान और ग्रामीण जनता को चुकाना पड़ रहा है। यह कहना किनका था बच्चों, चौधरी चरण सिंह का। तो दोनों स्टेटमेंट आपको याद करना बच्चों, जेसी कुमारप्पा क्या बोले थे और चौधरी चरण सिंह क्या बोले थे। जनता को बच्चों चुकानी पड़ रही है। आगे लिखा हुआ यहाँ पे सरकार उद्योग की योजना पे निवेश करती है, निवेश का मतलब इन्वेस्टमेंट करती है। यहाँ पे बच्चों जो शहर साइड में सरकार क्या करती है, इंडस्ट्री पे क्या करती है, इन्वेस्टमेंट करती है और कृषि पे नहीं करती है। इनका कहना था बच्चों, चौधरी चरण सिंह जी का कहना था कि सरकार जो है उद्योग मतलब इंडस्ट्री पे योजना तथा निवेश का मतलब इन्वेस्टमेंट करती है और कृषि पे नहीं। सरकार का कहना था कि औद्योगिक और शहरी तबके के पास भूमि संपन्न तथा राजनीतिक ताकत है। यह तो बात बच्चों यहाँ से यहाँ तक जो था वह चौधरी चरण सिंह का था और कृषि पे नहीं था। लेकिन सरकार का बच्चों स्टेटमेंट आप ध्यान से सुने, यहाँ तक का जो स्टेटमेंट था वह चौधरी चरण सिंह का था। चौधरी चरण सिंह ने भी बात बोले थे, यहाँ पे सरकार जो है बच्चों उद्योग की योजना मतलब इंडस्ट्री की योजना पे निवेश करती है मतलब खर्च करती है और कृषि पे नहीं करती है। इसके बाद बच्चों जो सरकार का स्टेटमेंट आपको ध्यान से समझना है कि सरकार क्या बोले थे।
सरकार का कहना था कि जो औद्योगिक और शहरी तबके के पास बच्चों बहुत ज़्यादा क्या भूमि संपन्न तथा राजनीतिक ताकत है, वहीं ग्रामीण लोगों के पास गरीबी और लोगों के बोलते थे कि अगर कृषि पर भी निवेश मतलब इन्वेस्टमेंट अगर कर दिया जाए फिर भी यह लोग गरीबी से बाहर नहीं निकल पाएंगे। सरकार ऐसा बोलते थे कि जो औद्योगिक है, ध्यान से लाइन को समझना बच्चों, सरकार का कहना था कि औद्योगिक और शहरी तबके के पास भूमि मतलब भूमि ज़्यादा उनके पास और राजनीतिक ताकत भी है। जो शहरी जो लोग हैं बच्चों उनके पास भूमि संपन्न के साथ साथ का राजनीतिक ताकत है, वहीं गर, वहीं जो ग्रामीण लोगों के पास बच्चों गरीबी है, ग्रामीण जो लोग हैं बहुत ज़्यादा क्या है गरीब है। वह लोग बोलते थे कि अगर कृषि पर भी निवेश करते हैं, कृषि पर भी अगर हम खर्चा करते हैं, फिर भी यह लोग गरीबी से बाहर नहीं निकल पाते, गरीबी से बाहर नहीं निकल पाएंगे। ऐसा स्टेटमेंट किनका था बच्चों? सरकार का था। बच्चों तीनों का आपको बात ध्यान से समझना है। जेसी कुमारप्पा क्या बोले थे, चौधरी चरण सिंह क्या बोले थे, सरकार क्या बोले थे, बस तीनों बात को आपको अच्छे से क्या करना है, याद रखना है। इसमें बच्चों कृषि बनाम जो उद्योग में आपको तीन का स्टेटमेंट अच्छे से याद करना है। जेसी कुमारप्पा बच्चों क्या बोले थे, उसके बाद चौधरी चरण सिंह क्या बोले थे और सरकार क्या अपने स्टेटमेंट दिए थे, बस इतना आपको क्या करना है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 22 में बच्चों गिवन है जेसी कुमारप्पा के बारे में पढ़ना। जेसी कुमारप्पा का बच्चों जो जन्म हुआ था 1892 में और इनकी मृत्यु हुई थी 1960 में। ये अर्थशास्त्री थे। जेसी कुमारप्पा क्या थे बच्चों? अर्थशास्त्री के साथ साथ बच्चों चार्टेड अकाउंटेंट थे, जिसको बोलते सीए। क्या बोलते हैं बच्चों शॉर्ट में सीए। तो जेसी कुमारप्पा बच्चों एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री के साथ साथ क्या थे बच्चों? सीए थे, जिसको बोलते हैं चार्टेड अकाउंटेंट भी थे। और इंग्लैंड, यहाँ पे ध्यान रखना, इंग्लैंड एवं अमेरिका में इन्होंने क्या किया था, शिक्षा हासिल की थी। जो जेसी कुमारप्पा बच्चों क्या थे, इंग्लैंड तथा अमेरिका में इन्होंने क्या किया था, शिक्षा हासिल किया था। और यह महात्मा गांधी के सहयोगी भी थे, मतलब सहयोग भी करते थे तथा इनके अनुयायी थे। अनुयायी का मतलब चेला होता है। जो जेसी कुमारप्पा बच्चों महात्मा गांधी के सहयोगी के साथ साथ क्या थे, अनुयायी थे। अनुयायी का मतलब शिष्य होता है। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, इसको गांधीवादी आर्थिक नीतियों को लागू करने का श्रेय दिया जाता है और यह एक लेखक भी थे। इसको बच्चों मतलब जेसी कुमारप्पा को गांधीवादी तथा नीतियों को लागू करने का श्रेय जाता। गांधीवादी जो नीति है बच्चों, नीति लागू करने का जो श्रेय जाता वह जेसी कुमारप्पा को जाता। साथ साथ बच्चों ये क्या है, जेसी कुमारप्पा एक लेखक भी थे। इतने सारे पॉइंट आपको जेसी कुमारप्पा के बारे में आपको याद करना है। क्वेश्चन बच्चों 23 में गिवन है निजी क्षेत्र बनाम सार्वजनिक क्षेत्र। यहाँ पे पहले पढ़े थे बच्चों कृषि बनाम उद्योग पढ़े थे, अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों निजी क्षेत्र। निजी का मतलब प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर में क्या डिफरेंस है, क्या इसमें बताया गया, इसके बारे में पढ़ना है। निजी क्षेत्र बनाम सार्वजनिक क्षेत्र, ध्यान से आपको समझना है। भारत की अर्थव्यवस्था बच्चों मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। एक नंबर में अगर आपसे पेपर में पूछा जाएगा भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, तो आपको ध्यान रखना बच्चों मिश्रित अर्थव्यवस्था है। हम सभी जानते हैं कि बच्चों निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों आते हैं। भारत के अंदर बच्चों मिश्रित है, जिसके कारण से बच्चों निजी क्षेत्र भी आता है और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों आते हैं बच्चों भारत के मिश्रित अर्थव्यवस्था में। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना बच्चों, खेती हो गया, किसान व्यापार और उद्योग ये निजी क्षेत्र में आते हैं। खेती हो गया बच्चों, किसान या व्यापार हो गया, उद्योग हो गया, सभी बच्चों क्या किसमें आते हैं, वह आते हैं बच्चों निजी क्षेत्र में। बड़े बड़े जो उद्योग है, बड़े बड़े बच्चों जो इंडस्ट्री है को सरकार अपने हाथों में रखे हैं। बड़े बड़े बच्चों जो उद्योग है, बड़े बड़े जो इंडस्ट्री है को सरकार ने अपने हाथों में रखे हैं। ज़्यादातर जो भारत में बच्चों जो प्राइवेट सेक्टर करती है, कुछ कुछ जो बच्चों जो सेक्शन है, जो सेक्टर है वह सरकार के हाथ में, जिसको सरकार अपने कंट्रोल में रखी है। ज़्यादातर जो काम भारत में होती है बच्चों वह निजी क्षेत्रों के हाथ में सरकार दे दी है। मिश्रित बच्चों जो अर्थव्यवस्था की आलोचना दक्षिणी पंथ और वामपंथी दोनों खेमों में हुई है। जो मिश्रित अर्थव्यवस्था का जो आलोचना जो करने वाले बच्चों दक्षिणी पंथ भी है और वामपंथ है, क्योंकि भारत में बच्चों मिश्रित जो अर्थव्यवस्था के कारण से, क्योंकि मिश्रित अर्थव्यवस्था में बच्चों पूंजीवाद और समाजवाद दोनों आया, जिसके कारण से दक्षिणी पंथ तथा वामपंथी दोनों क्या करते हैं बच्चों, मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या करते हैं, आलोचना करते हैं। कुछ आलोचक यह सोचते हैं कि सरकार को जितना काम करना चाहिए उतना नहीं किया। बहुत सारे जो आलोचक है बच्चों, आलोचक यह बात करते हैं कि सरकार को जितना काम करना चाहिए उतना काम उन्होंने नहीं किए। जैसे कि बच्चों शिक्षा हो गया, चिकित्सा के क्षेत्र में सरकार ने ज़्यादा निवेश नहीं किया। निवेश का मतलब इन्वेस्टमेंट नहीं किया। जैसे कि यहाँ बता रहे बच्चों कुछ आलोचक जो सरकार है जो शिक्षा तथा चिकित्सा के क्षेत्र में ज़्यादा निवेश नहीं किया। निवेश का मतलब बच्चों इन्वेस्टमेंट होता है। ज़्यादा बच्चों सरकार शिक्षा तथा चिकित्सा के क्षेत्र में इन्होंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, निजी क्षेत्र जिस क्षेत्र पर जाते हैं सरकार उन क्षेत्रों में नहीं जाते हैं। बोलना चाह रहा निजी क्षेत्र बच्चों जिस क्षेत्र में जाते हैं वहाँ उन क्षेत्रों में सरकार नहीं जाते हैं, जिसके कारण निजी क्षेत्र की मुनाफा बढ़ जाती है। जिसके कारण बच्चों जो निजी क्षेत्र है उनका मुनाफा बढ़ जाता है। बोलना चाह रहा कि निजी क्षेत्र जिस क्षेत्र में जाते हैं वहाँ सरकार उन क्षेत्रों में नहीं जाते हैं, जिसके कारण से निजी क्षेत्र का जो मुनाफा बच्चों बढ़ गई है और गरीबों की मदद होने के बजाय एक नया वर्ग मध्यम वर्ग बन गया। बोलना चाह रहा है और गरीबों के मदद होने के बजाय वहाँ पे गरीबों की बच्चों मदद नहीं हो रहा है और एक नया वर्ग जिसको बोला गया बच्चों मध्यम वर्ग बन गया है, जो बिना किसी ज़िम्मेदारी के ज़्यादा से ज़्यादा पैसे को लूट रहा है। बोलना चाह रहा है निजी क्षेत्र जिस क्षेत्र में बच्चों जाते हैं सरकार उन क्षेत्रों में नहीं जाना चाहते हैं, जिसके कारण से निजी क्षेत्र का मुनाफा बढ़ गया और गरीबों की मदद होने के बजाय बच्चों एक नया वर्ग जनरेट हो गया जिसको बोला गया बच्चों मध्यम वर्ग, जो बिना किसी ज़िम्मेदारी के ज़्यादा से ज़्यादा क्या करे पैसे को लूट रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में बच्चों गिवन है, सिंचाई और बिजली उत्पादन के लिए शुरू की गई क्या क्या परियोजना है। जो सिंचाई तथा बिजली उत्पादन के लिए कौन कौन से सरकार बच्चों परियोजना के शुरू किया, तो पहला परियोजना जो किए थे बच्चों उसका नाम है भाखड़ा नंगल परियोजना। पहला बच्चों सिंचाई तथा बिजली उत्पादन के लिए सरकार ने कौन कौन सी परियोजना को स्टार्ट किया, तो पहला नंबर पे जो परियोजना स्टार्ट किया था बच्चों उसका नाम है भाखड़ा नंगल परियोजना। कब हुआ था बच्चों? 1948 में क्या हुआ था, शुरुआत हुआ था। भाखड़ा नंगल परियोजना जो स्टार्ट हुआ था बच्चों 1948 में हुआ था। भाखड़ा नंगल बाँध हिमाचल प्रदेश के बच्चों बिलासपुर जिला, आपको ध्यान रखना। भाखड़ा नंगल बाँध जो हिमाचल प्रदेश के बच्चों बिलासपुर जिले में सतलुज नदी पे बनाया गया। यहाँ से बच्चों दो तीन एमसीक्यू आपसे पेपर में पूछा जाएगा। पहला पूछा जाएगा भाखड़ा नंगल परियोजना कब शुरुआत हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा 1948 में। भाखड़ा नंगल परियोजना बच्चों किस राज्य में है, तो इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। और अगर जिला पूछता बच्चों हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में और कौन सा नदी अगर पूछेगा बच्चों, नदी का नाम पूछेगा तो सतलुज नदी पे इस बांध को बनाया गया। कौन सा बांध को बच्चों? भाखड़ा नंगल परियोजना बांध को बनाया गया। और यह आठ सौ छप्पन फीट ऊंचे टिहरी बांध के बाद, यह आठ सौ छप्पन फीट बच्चों ऊंचे टिहरी बांध के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा ऊंचा बांध है। बोलना चाह रहे इसका जो ऊंचाई है बच्चों वह क्या है, आठ सौ छप्पन फीट ऊंचा टिहरी बांध के बाद दूसरे नंबर का बच्चों बांध है बच्चों जिसको बोला गया भाखड़ा नंगल परियोजना। तो दूसरे नंबर का बच्चों इसका जो हाइट देखना है, लिखना है आपको आठ सौ छप्पन फीट ऊंचे टिहरी बांध के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। उसके बाद दूसरा नंबर पे बच्चों हीराकुंड बांध है, वो भी 1948 में कहाँ पे बच्चों? उड़ीसा में है। हीराकुंड अगर बांध आपसे पूछता है बच्चों कहाँ पे है तो यह आंसर हो जाएगा उड़ीसा। और कब हुआ था बच्चों? तो 1948 में इसको बनाया गया था। हीराकुंड बांध बच्चों भारत के उड़ीसा राज्य में सबलपुर, संबलपुर है बच्चों, उड़ीसा राज्य के संबलपुर से लगभग 15 किलोमीटर दूर महानदी पे बनाया गया था। तो आप नदी पे को याद करना बच्चों, हीराकुंड बांध किस नदी पे बनाया गया? तो यह महानदी पे बनाया गया। हीराकुंड बांध बच्चों किस राज्य में है? तो उड़ीसा राज्य में। कब बनाया गया? तो 1948 में इसको बनाया गया था। इतना सारा पॉइंट आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसमें याद रखना पड़ेगा।
हीराकुड बांध बच्चों भारत के उड़ीसा राज्य में संबलपुर से लगभग 15 किलोमीटर दूर महानदी पे बनाया गया है और यह दुनिया का सबसे लंबी मिट्टी का बांध है। इंडरलाइन करें बच्चों, यह क्या है? मिट्टी के बांध से बनाया गया। हीराकुड बांध बच्चों उड़ीसा राज्य में है, संबलपुर जिले से लगभग 15 किलोमीटर महानदी पे बनाया गया। यह दुनिया का बच्चों सबसे लंबा मिट्टी का बांध है। यह दुनिया का सबसे लंबा बच्चों मिट्टी का बांध है। इसको आपको क्या करना है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 25 में बच्चों गिवन है, सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ उद्योग के बारे में पढ़ना, जैसे कि बच्चों इस्पात संयंत्र हो गया, तेल शोधक कारखाने हो गया, बी निर्माता इकाइयाँ, रक्षा उत्पादक आदि। इस युधि इस अवधि में बच्चों शुरुआत हुआ था। इस अवधि का मतलब 1948 के में शुरुआत हुआ था। सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ उद्योग में आपको ध्यान रखना है, इस्पात संयंत्र जैसे हो गया बच्चों, तेल शोधक कारखाने, बी निर्माता इकाइयाँ, रक्षा उत्पादक आदि इसी अवधि में बच्चों शुरुआत हुआ था। इसी अवधि का मतलब जिस समय बच्चों सिंचाई परियोजना का शुरुआत हुआ था, उसी समय बच्चों सार्वजनिक क्षेत्र में कुछ उद्योग को भी क्या किए थे, बनाए गए थे। इसमें कुछ के बारे में बच्चों पढ़ना है, जैसे कि बच्चों इस्पात संयंत्र के बारे में पढ़ना है। तो भारत में पहला इस्पात संयंत्र बच्चों जमशेदपुर में स्थापित किया गया था। पहला बच्चों भारत में जो पहला इस्पात जो संयंत्र बच्चों जमशेदपुर में स्थापित किया था, की स्थापना जमशेद की स्थापना बच्चों जमशेद जी नसरवानजी टाटा ने 1907 में किया था। तो आपको डेट को याद करना है। इसकी स्थापना बच्चों जो जमशेद जी नसरवानजी टाटा ने 1907 ईस्वी में किया था। भारत में पहला इस्पात संयंत्र बच्चों जमशेदपुर में स्थापित किया गया था और इसकी स्थापना जमशेद जी नसरवानजी टाटा ने 1907 ईस्वी में किया था। बचे हुए क्वेश्चन को बच्चों नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएंगे। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Thank you.